हाँ, घी के बारे में टॉपिक से आज, घी खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए, ये सबसे आ, कोई बोलता है घी बहुत अच्छा है, बहुत healthy है, कोई बोलता है कि घी अच्छा है नहीं। तो ये घी जो है इसके बारे में डिटेल हम लोग देखेंगे कि घी अच्छा है कि अच्छा है ही नहीं, अच्छा है तो क्यों अच्छा है, अच्छा है नहीं तो क्यों नहीं अच्छा है। अभी हम लोग इसका ये देखेंगे, न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है इसका देखेंगे, न्यूट्रिशनल वैल्यू कितना है इसका, क्या क्या है, क्या क्या कंटेंट क्या क्या है इसमें। घी जो है ये बिल्कुल फैट है, ये ये भी एक टाइप का फैट है, घी प्योर फैट है। ये फैट जो है बॉडी में चाहिए। अभी फैट बहुत सारा होता है, एक हो गया सैचुरेटेड फैट जो बैड फैट है, जो हेल्थ के लिए बहुत ख़राब है, बॉडी में चाहिए भी नहीं। और एक है अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड फैट बॉडी में चाहिए, वो दो टाइप का है, एक पॉली अनसैचुरेटेड और मोनो अनसैचुरेटेड। तो ये दो टाइप का जो फैट है ये बॉडी में चाहिए हमको, बॉडी का जो इंटरनल एक्टिविटी है उसके लिए चाहिए, ये बहुत healthy है। तो ये अभी और एक फैट है ट्रांस फैट, ट्रांस फैट और ट्रांस फैटी एसिड जो भी है, तो ये जो फैट है ये भी बहुत ख़राब है। सबसे ख़राब फैट है जो ट्रांस फैट, जो बॉडी में स्टिक हो जाता है, ब्लड सर्कुलेशन में प्रॉब्लम हो सकता है खाने के बाद। तो ये अभी देखा, अभी इसका जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो मैं चेक करता हूँ, स्क्रीन पे देखिए आप, इसमें सैचुरेटेड फैटी एसिड 62.5, मतलब 100 ml में 62.5, मतलब 100 ml में ज़्यादा मैक्सिमम जो है 62 मतलब ज़्यादा हो गया, 50 से भी ज़्यादा, मतलब 62.5 इसका सैचुरेटेड फैट है। मतलब सैचुरेटेड फैट जो मतलब बॉडी के लिए हार्मफुल है, जो बॉडी के लिए बॉडी में चाहिए ही नहीं, बॉडी के लिए ख़राब है बहुत, वो ज़्यादा है क्वांटिटी में, 100 में 62 है, 62.5। इसके और भी है देखिए, इसमें मिनरल्स बिल्कुल है नहीं, मिनरल्स छोड़िए वो तो है नहीं। इसमें ट्रांस फैट, ट्रांस फैट 3.7%, मतलब ये भी बहुत ख़राब है। ट्रांस फैट जो का कोई भी आइटम खाना है बिल्कुल नहीं चाहिए, ये डेंजर है हेल्थ के लिए, ये बहुत स्टिकी है, ब्लड सर्कुलेशन में प्रॉब्लम आएगा ही आएगा बाद में। अगर कोई रेगुलर खाता है ना उसको तो आए आने वाला ही है, रेगुलर अगर कोई ज़्यादा खाता है तो ऐसा। तो इसमें ये दो जो ख़राब चीज़ है बहुत बढ़ के है, बहुत ज़्यादा है, इसमें ज़्यादा क्वांटिटी है, तो इसलिए इसमें अभी देख लेते हैं अच्छा ही क्या है। इसमें अच्छा ही ये है कि विटामिन है इसमें, उसके बाद मोनो अनसैचुरेटेड फैट है 28 ग्राम और पॉली अनसैचुरेटेड फैट है 2.8 ग्राम। तो इसमें अच्छा फैट भी है, ऐसा नहीं कि अच्छा फैट नहीं है, पूरा बिल्कुल ख़राब फैट है, तो अच्छा बुरा मिला के है। लेकिन ये जो घी है इसमें ज़्यादा जो पार्ट, इसका जो ज़्यादा ये फैट का मैक्सिमम जो पार्ट है वो ख़राब फैट का है, अच्छा फैट कम है इसमें। तो इसको मिनिमम कंज्यूम करना करना बेटर है आपका। आ, जितना मिनिमम आप लेंगे इसको अच्छा है। जैसे मैं बोला इसमें आपका बहुत सारा विटामिन्स भी है, लेकिन वो थोड़ा सा विटामिन के लिए आप इतना ज़्यादा ख़राब फैट खाना अच्छा नहीं है, बोलने का मतलब वही है। फैट इतने इसमें ख़राब फैट इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा हार्मफुल है, तो उसके लिए जो छोटा थो, थोड़ा छोटा व थोड़ा सा जो अच्छा फैट है उसके लिए आप दूसरा कुछ लेना चाहिए। जैसे ऐसा फूड फूड लेना चाहिए आपको, फैट लेना चाहिए जिसमें सैचुरेटेड फैट बहुत कम, ख़राब फैट बहुत कम है, अच्छा फैट ज़्यादा है, ऐसा ऐसा टाइप का फैट हम लोगों को लेना चाहिए। ये जो फैट है घी, इसमें ख़राब फैट ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, सिक्स परसेंटेज देखिए ना, और जो अच्छा फैट है वो बहुत कम है। तो इसलिए ये तो मैं खाता नहीं हूँ, अवॉइड करता हूँ बहुत। ये आप भी अवॉइड कीजिए, मिनिमम लीजिए, ऐसा नहीं आप पूरा बिल्कुल टेस्ट अच्छा लगता है ये घी का, कोई भी घी का जो पराठा वगैरह बनते हैं बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जैसे बताया मैं, इसमें अनसैचुरेटेड फैट कम है और जो अच्छा फैट है कम है, जो ख़राब बैड फैट है वो ज़्यादा है इसमें। तो बैड फैट आपको अवॉइड करना चाहिए। आप अगर बिल्कुल अवॉइड कर दिया तो बहुत ही अच्छा है। अब जितना चाहिए, जितना हो सके अवॉइड कीजिए घी को, क्योंकि इसमें ख़राब फैट बहुत ज़्यादा है। आप जितना लेंगे उतना आपका बॉडी में आएगा, उतना बॉडी का बहुत सारा बीमारी हो सकता है, बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है बॉडी में। तो आप इसको अवॉइड कीजिए बिल्कुल, जितना हो सके अवॉइड कीजिए इसको, घी को। घी में घी लेने का जो अच्छा कोई बोलता है, जो भी है, क्यों अच्छा है क्यों डिटेल में आपको बता दिया। ये है घी का मतलब असलियत और ये है डिटेल। तो आप ट्राई कीजिए इसको बिल्कुल अवॉइड करने के लिए। अगर अवॉइड नहीं कर सकते, वो आपको बहुत अच्छा लगता है घी खाने में, घी का पराठा गोभी <laughs> अच्छा लगता है, तो आप मिनिमम लीजिए इसको, बहुत कम कीजिए इसको, क्वांटिटी अभी से आप कम कर दीजिए, मिनिमम लीजिए, मिनिमम यूज़ कीजिए इसको, तो ठीक है। Thank you very much for watching this video.